येस वी अलाइब नौ एट्स लेंगे अपसे बढ़िया होंगे सभी को गुड़ीवनिंग नुमशकार राम राम सथिया काल असलाव अलेकम अटेवी फील कनेक्टे विद कई दिन हो गए हमको थेयरी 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 करते हुए तो मैंने सुचा एक दिन बीच में डिसकेशन क्योंकि पेपर में आने क्वेशन्स ही अंतता है तो डिसकेशन करेंगे समझेंगे EVS का ये ऐसा सेट है जो अपने आप में डिफरेंट है मतलब इसको मुश्किल सेट कह सकते हैं क्योंकि इसमें NCRT से भी डिरेक्ट क्वेशन ना पूछ करके घुमा करके क्वेशन पूछ ह हैं और थोड़े से अलग क्वेशन्स भी हैं तो समझेंगे पेड़ागाजी बहुत इजी है इस एक सेट की बट जो कॉंटेंट वाले क्वेशन्स हैं वो आपको थोड़े से घुमाफदार लगेंगे आजाए एक बार जोईन कर लीजे और ये इवेंट आपका कई दिनों स लगा हुआ है तो इसको शेयर जरूर कर दीजेगा उन लोग के साथ जो भी तैयारी करते हैं क्योंकि इसका नोटिफिकेशन जाने की संभावना कम हो जाती है क्योंकि हमको कई दिन पहले करना था बट बीच में फिर हमने लिए मैराथॉन्स शुरू हो गई थी अच्छे इ आपका मन हैं कोई भी आपके उनमें डाउट्स हैं पूरा एक डिसकेशन रहेगा चार-पांच घंटे का और आप एक बज़े से चार बज़े तक मेरा सेशन है ये नॉमल टाइम है ये चार से छे भी हो सकता है इट डिपेंड्स के उस टाइम पे आप लोग के कितने सेर की क्लास होगी तो मैट्स में जिन लोगों को जाकर के डाउट पूछने हैं कोई KVS के लिए अगर तयारी कर रहा है हो मन है कि बही कुछ पूछना है तो आप आ सकते हैं बिल्कुल CDPA Concepts हम एक से चार में डिसकस करेंगी क्योंकि common चीज़े भी आपको पढ़नी ही है चा इस ताइम पर KVS आने वाला होगा कुछ Master Classes आपको दे दें अलग से बैच अभी आफलाइन में नहीं निकाल रहा है और देश भर से आप लोग जूड़ पाते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं आज की कहानी आ जाएगे फटाफट से बहुत ही बढ़िया KVS के बारे में भी कई लोग देखो ओल्ड बैच का और नए बैच का सारा कुछ आपको कल उदैसर ने बता दिया है कि अगर आप पुराने बैचिस में हैं KVS के मालने जो पुराना बैच आपने लिया था तो उसमें जो भी एक्सरा चीज़े होंगी वो VOD रिकॉर्डेट क्लास में डलवा द है तो आप कुछ टाइम रुख जाई मुझे और पेपर से पहले मन देखोंगे आपको ये है KVS का बैच जिसमें आप अभी एड्मिशन ले सकते हैं करियर विल एप डाउनलोड करके प्लीज किसी भी फेक वेब साइट से मत जुड़िएगा वहाँ न आपको फिर सेशन से उरिजनल मिलेंगे कोई पुरानी विडियो उठा करके वहाँ डाल दी जाती है तो उस चीज से बचके रहे है करियर विल एप आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करेंगे और सिर्फ वहीं पर एन्रॉल करना है इसमें डिसकांट वगरा भी चल रहा है और ये जिन लोगों की ये पेडगोजी special batch है सिर्फ KVS के लिए है ना पेडगोजी special batch हमारे आते रहते हैं ये 6th batch है तो ये सिर्फ KVS के लिए है जो KVS का syllabus है आपका चाहे वो TGT का हो 40 number PGT का हो या PRT के हो 60 number KVS के ही हिसाब से हम इसमें सिर्फ पढ़ने वाले है और इसकी fee बिल्कु लिमिटर रखे गई है 800 रूपीस जनरली ये ज़्यादा ही होता है जो पेड़ागोजी स्पेशल है क्योंकि ये सिर्फ KVS को टार्गेट करके बनाया गया है इसके अडमिशन्स आपके स्टार्ट हो गए है और क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी हैं तो ये information है जो देना बहुत ज़रूरी अभी हो जाता है क्योंकि अगर आपको information ना दे दी जाए तो उस चक्कर में कहीं और से आप गलत resources से भी जुड़ जाते हैं अभी ये खूब देखा जा रहा है ये complete badge है KVS वाला चलिए कहानी शुरू करते हैं और समझते हैं टेलेग्राम पर देखो ये जो cdp के जितने भी session हुई ये pdf मैं आपको notes की form में दे चुकी हूँ तो एक बार उसको आप देख लीज़ें मैं दुबारा से upload कर दूँगी उसकी कई लोग demand कर रहे हैं बहुत प्यारे-प्यारे questions हैं start करते हैं पहले questions से एकदम test की तरह इसको लेना है ताकि आपको confidence आप है देखो किसी section में हो सकता है 10 questions मुश्किल आ जाएं इसका मतलब ये नहीं वो section ही छोड़ देना है ये आपको आज वाले set को करने से बहुत ही अच्छे से idea लग जाएगा कितना जरूरी है कि आप questions सारे attempt करके आए क्योंकि कोई negative marking तो है नहीं seated में ना KBS में है चलिए पहला सवाल आपके सामने बहुत ही free एक number के लिए हम कहेंगे आज मैं super chat सारी पढ़ूंगी क्योंकि दुको जब topic चल रहा होता है confusion है last questions आये थे शरीन मैंने कल भी आपको कहता है एक working memory और types of play ये दोन topics में कराऊंगी don't worry ठीक है don't worry first का B देखते हैं इसमें answer कोई सही दे पा रहा है कि नहीं इसमें सभी के answers गलत हैं उसका reason अभी समझते हैं then EBS teacher यानि आप क्या है environmental studies यानि परियावर्ण अध्यन के teacher है environmental sciences के नहीं environmental sciences के नहीं अगर आप KBS का slavers देख रहे हैं तो वहाँ पर environmental science पूछा जा रहा है आपसे यानि extra जितने भी questions है science related वो भी पूछ ले जाएंगे depth में जाएगी बात लेकिन जब आप seated के लिए पढ़ते हैं तो environmental studies है डरब Emirates में इस पे chapter है आपका NCIT में उसी से ही बात कही जा रही है तो एक बच्चा happy class में जो अबुधाभी से जॉइन कर रहा है the teacher has her online class scheduled at 10 a.m और teacher की जो class है वो online class है इसी लिए अबुधाभी से बच्चा देख पा रहे है ऐसा नहीं कि इसको Indian time के according आबुधाभी से class लेनी है बताईएगा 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 फटाफचा बताईएगा डेढ़ घंटे का अंतर है exactly साड़े आठ बचे आप अगर दुबई में रह रहे हैं आप आबुधाभी में रहे हैं किसी भी कंट्री में रह रहे हैं किसी भी जगहा पर रहे हैं तो क्या है डेढ़ घंटा पीछे हैं वो IST यानि Indian standard time जो है ये इसके डेढ़ घंटा पीछे हैं तो इसका जो answer होना चाहिए था वो काईदे में B होना चाहिए था इन्होंने साड़े आठ कहीं लिखा नहीं क्योंकि 10 बजे में से हम 1.5 घंटा घंटा घंगे तो सुभा के 10.5 तो हमारे यां 10 बजए हैं तो वहां 5.5 बज़े बच्चे को बैठना पड़ेगा क्योंकि वहां के टाइम से 1.5 घंटा आगे है ठीक है इतनी बात अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पर तो इन्होंने एक भी option सही नहीं दिया तो इसमें free के number मिले है जो आपकी official answer की है वो कहती है 9, 9 का मतलब होता है free to all, यानि जो भी आपने उत्तर लगा दिया होगा free के number आपको मिल जाएं, क्योंकि यह सब बात हैं हमें थोड़ी थोड़ी पता होनी चाहिए indirectly पूछेगा तो हमें लेगा पता नहीं कहां से आगया question है ना, और बढ़ते हैं आगे चलिए बहुत बढ़िया चलिए चलिए बहुत ही अच्छी खुशी की बात है कि आप जवाब दे पा रहे हैं पोल में जवाब देना है कॉमेंट्स को अवाइड करके क्या अगर आप लाइब देख पा रहे हैं तो उससे आपको पता लगए है कितने परसेंट लोग आप जैसे सही उत्तर दे रहे हैं 54% लोग कहा रहे हैं A option question क्या है which of the following is the least used type of cooking oil यानि भारत में भोजन बनाने के लिए निमनिकित में से किस प्रकार के तेल का उपयोग सबसे कम होता है सबसे कम तो सबसे कम mustard oil भरपूर सर्चनों के तेल का प्रयोग होता है हमारे देश में नारियल का भी प्रयोग होता है बहुत अलग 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 जगापे अगर हम देखते हैं और groundnut oil मौमफली का तेल palm oil सबसे कम इन चारों options में से यूज होता है palm मतलब ताडगा तेल खाने के लिए कम यूज करते हैं और बहुत सारे products में ये यूज होता है लोग पता नहीं कहां कहां शेंपू से लेकिए और बहुत सारे beauty products होगा हमें भी उस कर लेते हैं तो palm oil basically कम यूज होता है अगर हम बाकी oils का comparison करें इंडिया के context में cooking के मामले में तो A option ये एकदम factual सा question है इसमें मैं और आप कुछ कर नहीं सकते question number 3 देखिएगा आप principal asked an EVS teacher to select indoor plants for her office यानि एक principal ने आप school में गए आपका selection हो गया केंद्रे विद्याले में मान लेते हैं या जहां पर भी इस साल अभी KVS के vacancy आई होए तो KVS ही मानेंगे तो आपका selection हो गया और आपके principal बिना sunlight के भी या कम sunlight भी अगर विंडो से आ रही है तो वो survive कर जाएं उतना कुछ indoor plants होते हैं कुछ outdoor plants होते हैं जिनको sunlight की ज़रत ज़्यादा होती है उनको बाहर रखा जाता है जो कम sunlight में भी गुजारा कर लेते हैं हफते में का दिन दिन दिखा दो तो उनको हम indoor कह रहे हैं तो आप as a EVS teacher अपने office के अंदर रखने के लिए पौधे चुनने गई हैं तो कौन सा समूह आप चुनेंगी कौन सा group of plants आप चूज करेंगी इन चार options के combination में से aloe vera, petunia या money plant फिर aloe vera, money plant, croton या फिर money plant, petunia और mint mint आपका वही, pudina तो pudina कैसे survive करेगा घर के अंदर और बात रही किसकी ये petunia की तो ये कैसा पौधा है अगर नहीं भी पता है तो हम इसके बारे में आप जान सकते हैं जिसको sunlight की बहुत जादा ज़रत होती है लगबग 6 गंटे तो चाहिए एक दिन में काम बन जाएगा ठीक है, कोई दिक्कत परिशानी इस बात को समझने में अगर हो रही है aloe vera money plant croton ठीक, आगे बढ़ेंगे question number 4 देखिएगा एक बार ये क्या कहता है question number 4 कहता है in villages यानि गाउं की जब हम बात कर रहे हैं it is common to observe how women at home remove the husk from the grain this method is known as, ये question पहले offline आपके जब paper होते थे तब भी पूछा गया है, दो बार कम से कम इस बार भी पूछा गया है यानि गाउं में हम ये साधान रूप से देख सकते हैं कि जो महिलाएं हैं, वो अनाज से भूसे को कैसे अलग करती हैं ऐसे फटक करके अगर किसी ने देखा है, कोई गाउं के दर्शन किसी ने किया है जो कि करने ही चाहिए अगर आप भारत में रहते हैं तो आपको ये बात थोड़ी बहुत आइडिया लग रही होगी कि इसको विनोइंग कहते हैं ये सिंपल आंसर है, इसका निश्पादन या फटकना कहते हैं जाड के ऐसे अलग करते हैं जब आप किससे जो अनाज है और उसको भूसे से अलग कर रहे हैं याद रखेगा अनाज है जिसको भूसे से अलग कर रहे हैं कि निकाल रहे हैं लिए ईक हाथ से चुण रहें है चान ना अगे चान थोड़ी है आपये आप इत्तक के निकाल रहें चानने में आप चंनी का प्रयोग करते हैं ठ्रैस इंग हो गया वह जो आप जब आप फसल काट के लाएं है उसको जाड़ जाड़ के ऐसे किसी चीज़ पर तब आप थ्रेशिंग मतलब उस ग्रेन को साइड कर रहे हैं वाद में उस ग्रेन में से हस्प को अलग निकाला जाएगा जब आप उन roots से निकाल रहे हैं जिन चीज़ों को जब हम threshing का प्रयोग कर रहे हैं अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे winnowing की तो यह आप देख पा रहे हैं एक uncle है और gender parity का use करते हूँ हमने पहले uncle को दिखाया है कि यह एक male है और क्या कर रहे हैं धूसा अलग कर रहे हैं जो बीज है उससे threshing के माध्यम से ठीक और यहाँ पे एक auntie भी मिलेंगी आपको आगे यहाँ पे auntie है जो winnowing का प्रयोग कर रही है किस चीज के लिए भूसे को दाने से अलग करने के लिए यह आप देख रहे हैं यहाँ आने पड़े हुए है एक तरफ भूसा होगा और जो भी इसमें से हस्क निकल जाएगा और उससे पहले जो इससे पहले की प्रक्रिया है वो threshing है कि जब आप काट के लाए फसल को फिर उसको मार मार के यह बीज अलग कर रहे हैं आप फिर इसमें से भी भूसा अलग करेंगे तो यह विनोइंग हो जाएगा तो यह सिंपल विनोइंग हो गया इसमें क्वेशन आजाता है कई बार इसलिए हम थोड़ा से इसमें ज्यादा जोर देंगे question number 5 देखिएगा एक बार the relationship between organisms where one organism benefits from the association while the other is harmed line ध्यान से पढ़े है क्योंकि यह question कई बार घुमा करके पूछा गया है seated में इसके आसपास वाला question exact यह नहीं है वो question तो जीवों में संबंध जबकि एक जीव को सहाचरे से लाब होता है और दूसरे को हानी होती है यानि दो organism है एक दूसरे के साथ रह रहे है बट एक को लाब है और एक को हानी है तो एक के लिए यह चीज पॉस्टिव हो गई एक के लिए नेगिटिव हो गई यानि एक तो host है और एक है जो उस पर feed कर रहा होगा ऐसा एक question आता है symbiotic relationship का बगुला और भैस के उपर बगुला क्या है उन दोनों का symbiotic relationship है दोनों के लिए अच्छा है बगुला जो है जो भी parasite सो गे रहा होते हैं उनको खा जाता है भैस के उपर से skin में से और उसका भी pate भर जाएगा और भैस को भी आराम मिल जाएगा या जो भी buffalo है या जो भी इस तरह का animal है तो वो symbiotic मतलब अच्छे हैं तो ये symbiotic आँख बंद करके नहीं लगा देना है यह है क्योंकि यहाँ बात हुरी है एक organism को तो benefit मिल रहा है और दूसरे को harm हो रहा है जैसे हमें अगर मच्छर काटे तो मच्छर के लिए तो benefit है भाई आखून पीके मोटा हो जाएगा एक दम ताजा ताजा मच्छर आपने देखा होगा कभी और गलती से अगर आप उसको मार दें तो वो दिखाता है कि आपका B-positive blood group उसके अंदर भरा हुआ है तो यह वो वाला relationship है इसको parasitisism कहेंगे parasitisism कहेंगे यानि पर-जीविता है यह कि सामने वाले को harm हो रहा है लेकिन आपके मज़े आ रहा है ऐसे लोग भी होते हैं, इंसान भी होते हैं पर-जीविता का रिष्टा है यानि parasitisism is the relationship between two organisms यानि दो जीवों के बीच का रिष्टा wherein one organism जो एक जीव है जहाँ पर वो क्या है, parasite है खुन चूसने वाला है thrives at the cost of the other the host, host क्या है यहां मान लिजे human hand है, तो human क्या बन गया इस मच्छर के लिए host हो गया या आओ host नहीं हो ते घर में बुला रहे हो आप किसी को खाने पर आप host कर रहे हो उस टाइम पे तो आपने अपने घर में बुलाया के लोग बिटा खून पियो याना vampire के जैसे और मच्छर क्या है यहां parasite बन गया तो यह एक और चीज़ है symbiotic relationship की तो यह parasitisism mutual हो गया दोनों का फाइदा हो रहा हो और अगर हम बात कर रहे हैं यहां पर तो यह बगुला है और यह बफैलो है इन दोनों का symbiotic relationship है यह भी याद रखना है इस पर दो बार question आ चुका है इस बार इसके आसपास का question दे दिया तो बाकी की options भी हमें पढ़ने हैं जब हम एक question solve कर रहे हैं तो वही जो सही है उसी पर नहीं बाकी options के बारे में भी हमें थोड़ question number 6 endemic species यानि विशेश शेत्री प्रजातियां अब जिसने हिंदी में पढ़ा है इस question को यह अपने आप बता रहा है जवाब क्या है विशेश शेत्री प्रजातियां का मतलब हो गया जो किसी विशेश शेत्र में रहती हैं simple बात no बकवास है ना तो endemic species क्या है rare है यह वो त जो खत्म होने की कगार पे हो imported species कहीं और से आयात करके लिए अभी वो टाइगर वाइगर आया थे न कहीं से और species found in particular area यह बात एकदम सही है वो प्रजातियां जो किसी एक particular area में पाई जाती है जैसे कंगारू एक टाइम पे ऑस्टेलिया में ही मिलते थे या भी ऐसा ही होग तो हम यह कह सकते हैं कि यह particular शेत्र में पाई जाती है जैसे एक चीज है नील गय वो कहां पाई जाएगी कुछ शेत्रों में पाई जाएगी UP के या कहीं specific reasons में तो जो विशेश शेत्र में पाई जाती हैं जो प्रजातियां हर जगा नहीं मिलती उनको हम क्या कह रहे हैं endemic क कह रहे हैं आगे बढ़ेंगे डी option is the right answer endangered जो species हैं वो हैं जो भाई खत्म होने के कंगार पे हैं कंगार पे हैं या भी गाया भी हो चुके हैं कुछ तो देखेगा अगर हम बात करते हैं डाइनोसार के जैसे देखेगे वो तो लुप्त ही हो चुके हैं question number 7 देखेगा विलुप्त question number 7 है which of the falling is or are consequences of deforestation इस तरहा question भी पहले पूछा जा चुका है यानि वनोन मुलन या वनों को काटने से नुकसान क्या क्या है या consequence क्या होंगे प्रभाव क्या पड़ेगा यदि आप जंगलों को काटते रहेंगे forest को काटते रहेंगे तो कुकविद इननत उनको mail कीजे mail दिया हुआ है seat at वालों ने अगर ऐसा हुआ है image discrepancy या कुछ इस तरह का issue है उनको email कीजे email मैंने बताया था जब seat at का notification आया था उस time पर या office visit कीजे बिल्कुल जाईए अगर इस तरह कोई issue है आपके photo का या कुछ भी आना कोई किरा बेहार में बहुत है देखेगा kvsprt लगभग bilingual मिलेगा बट इसका मतलब यह नहीं है कि एक एक शब्द एक same शब्द को चार-चार बार हिंदी और English दोनों में बताया जाएगा मतलब bilingual मतलब वो भाषा जो generally हम समझ पा रहे हैं हिंदी और English mix करके देखेगा अगर हम बात करें यह कहां से आवाज आ रहे हैं भाई बटाके फूट रहे हैं बोड से यह शाम से चला हुआ है ना क्लास की विसे निमलिखित में से कौन सा वनोन मूलन के प्रणामे यानि पास पेढ होते हैं जिन इलाकों में वहांपर क्या है temperature हलका से कम होगा बाहर के road से यह बात हम जानते हैं तो बल고 सही बात है अगर पेढ नहीं है तो क्या होगा temperature increase होगा increase in level of CO2 हमें पता है भाई पेड जो है वो oxygen छोड़ते हैं environment में और carbon dioxide का save on करते हैं और हमारे लिए oxygen देते हैं तो जब अगर पेड नहीं है तो CO2 का level बढ़ता जाएगा ये बात भी सही है increase of groundwater level भाई पेड के कटने से groundwater कैसे बढ़ जाएगा यानि प्राकृतिक आपदाओं की जो chances हैं वो बढ़ जाएगे बाड और सूखा आएगा भी nature है nature में पेड भी उतना ही हिस्सा है जतना आप बलकि आपसे ज़्यदा ज़रूरी तो A, B और D ये सही है ये consequence सच में होंगे C जो है वो consequence नहीं ये ground water बढ़ नहीं सकता कम होगा तो A, B, D हम देख रहे हैं A, B, D A, B, D विलियर्स नहीं है ये simple A, B, D option है ठीक तो C option is the right answer clear है ये बात? आप तो पोल तीन दिन पहले हटा देते हैं भाई साब चलिए आगे बढ़ते हैं question number 8 देखेगा और फिर भी type करने में चार साल लगा देते हो क्या करते रहते हो laptop में है? बता दीजे नहीं बताएंगे शौरसिंके exam स्खत्म हो गए मैं हम application में last may device token मांग रहा है वो क्या होता? एक बार call करके बता कर लो नहीं तो मैं बोल दूँगी मुझे mail छोड़ देना ऐसा कुछ होगा कि मैं आपने कहीं दूसरे device से तो login नहीं कर लिया है तो उसमें फिर दिक्कत आ जाती है कोई कहरा ही वारा निमोनिक निमोनिक queen आरे बस याद रहनी चाहिएं आपको चीज़ है और निमोनिक में वो नहीं होता न क्या कहेंगे उसको थोड़ा सा भाषा की मर्यादा भी बनी रहती है चचलापन नहीं होता के आप एकदम गलत-गलत उधारन देखे देखेगा अगर हम बात करें question number 8 की तो यह कहता है which of the following statements are true regarding cold and hot deserts अगर हम बात करें तो कौनसी बातें या कौनसी कथन सही होंगे ठंडे और गर्म रेगिस्तान को समझने के लिए तो अब NCIT में ठंडे और गर्म रेगिस्तान की बात हुई है कि राजस्तान क्या है गर्म है अगर हम लद्दाक की बात कर रहे हैं तो वो cold desert है अगर होट है तो temperature हाई होगा, यहाँ temperature कम होगा, लद्दाख में temperature कम है, राजस्थान में temperature हाई है, simple बात. B option है, hot deserts are battered by sun and are sandy, cold deserts have ice and snow covered ground, यानि गर्म रेगस्तान पर सूर्य और रेट की अधिता होती है, जबकि ठंडे रेगस्तान में बर्फ और हिम से घ्री हुई रहती है, जो धर्ती है, वो ground जो है पूरा जो भी वहाँ आसपास की चीज़े हैं, वो बर्फ से ढखी हुई होगी, बिल्कुल fact है. यहाँ पर गर्म और ठंडे लेगस्तान में रितू के उतार चढ़ाव के महतुपून प्रभाव के अधिता है, अनुभूती की जा सकती है, बहुत ज्यादा चेंज नहीं होता, जो आपका रितूयें हैं बहुत ज्यादा नहीं बदलती, जैसे आप नॉर्मल एरिया में रह रहे हैं तो अभी बसंत रितू चल रहे है है, बारिश का मौसम है कभी ठंड है, कभी एक बहुत ही अलग-अलग यहाँ पर रितुएं जादा हैं वहाँ कभी थोड़ी बात बारिश होई तो हुई नहीं तो लगभग एक जैसी इस्तिती रहती है रितुएं बहुत जादा नहीं बिदलती है हार्श हो जाता है वेदर ठीक है ना मैं प्रिविएस येर ओन्लाइन पेपर लगा लो निकल जाएगा बिल्कुल निकल जाएगा फणी क्लिप और साथ में देख लो ये नोट्स जो मिल रहे हैं आपको वो पढ़ लो और जो अमेराथोन चल रहे हैं वो पढ़ लो more than sufficient हो जाएगा तो answer क्या है यहाँ D गलत है बहुत जादा रुत्तुएं नहीं देखने को मलती variation नहीं है A, B, C B option is the right answer कितने लोग सही दे रहे हैं 42% लोग फीक है आगे बढ़ेंगे next question पे सरकार अब सो गए या आप कुछ और करने में लग गए हैं तुम इधर मुँ करके बैठा करो ताकि देखे तुम कर क्या रहे हो है ना सो जाते हो, slow साबुन हो गए हो question number 9 देखेगा question number 9 धिहान वहीं रखो ना जो काम कर रहे हो national parks are important for preservation of wildlife, which national park is the oldest in India बहुत अच्छा question है, वन्य जीवन के सनरक्षन के लिए राष्ट्य उपवन या पार्क बनाए गए कि वहाँ पे जो भी flora and fauna है वो भी ठीक से रहें और अगर हम देख रहे हैं, यहाँ पे national parks important है preservation of wildlife के लिए, especially wildlife अगर यहाँ पे flora को side भी कर दें, तो हम कह रहे हैं कि wildlife के conservation के लिए कि इनको नाब तो शिकार किया जाएगा इस एरिया में इना इस तरह की चीज़े होंगी तो कौन सा national park जो है, वो oldest है इंडिया में, यह पूछा है हमसे अब इसमें जवाब जो है, वो अलग-अलग तरह के हैं, और like share करना आप लोग भूल जाते हैं वो कर दीजिया, अगर आपको session पसंद आ रहा है तो, देखिए काजी रंगा सबसे पुराना है, लेकिन यह forest reserve की तरह इसको लिया गया था 1905 में, national park नहीं बनाया गया था, national park 1974 में बनाए, तो इसलिए काजी रंगा इसका सही उत्तर नहीं हो सकता जिम कॉर्वेट, national park is the right answer, 1936 यह है कहाँ, उत्रखंड, ठीक है जी गए हैं आप कभी चौट इसे नहीं, चलेंगे अभी seated देखे, घूमेंगे ठीक है, मलब देखे क्या देखे तो यह लो, बट, मलब खत्म हो जाएगा seated तब, बट कहाँ से, RKVS भी आ चुका अब तो, इमाम क्या कह रहे हैं, इमाम कह रहे हैं, गूड इवनिंग, मैं प्रैक्टिस सेट, सब्मिट के बाद, all sections का answer save नहीं होता है, ऐसा कैसे हो जाएगा, इमाम किसकी बात कर रहे हैं, कौन सी जगा नहीं होनी चाहिए, question number 10 देखेगा, बड़ा question है थोड़ा सा correct sequence of seed germination, अब देखो ये normal topic को थोड़ा सा मुश्किल बना के पूछ लिया, कि जो बीज हैं, उनके अंकुरण के सही क्रम को पहँचानना है, यानि बीज बोई जाते हैं, वो कैसे work करते हैं, क्या steps रहते हैं, उसको आपको सही क्रम में पहचानना है, बताएगा, फटा-फट से इतने में आप लोगों कि आज comments पढ़ोंगी भरपूर, क्योंकि कई दुनों से marathon चल रही है, जादा comments में पढ़े नहीं बाती हूँ यह सबसे पहले, पत्या ही आगई सीधा, बीज बोया नहीं है, पत्या आगई है, देख रहे हैं कितना तेजी से चल रहे हैं, तो A option तो first नहीं हो सकता, जहां पर भी A option first है, उसको हटा सकते हैं हम, तो A और B option हट गए हैं से, बाकी के दो बचे, ऐसे eliminate करेंगे भई, seed absorbs water through a hole, this softness, this softens the seed, this softens the seed coat and it ruptures, मतब बीज एक छेट से पानी को सोकता है, और यह बीज आवरन को नरम कर देता है, और यह फूट जाता है, चलू ठीक है, C option है, A soft shoot emerges from the seed and grows upward, यानि अंकुरन हो गया और अब वो बाहर निकलना शुरू हो जाएगा, बीज, तो इससे पहले बीज तो लाओ कहीं, During this stage, the baby plant lives on the food stored in the seed, a small root emerges from the seed which grows downwards, क्या कहना चाहेंगे, आपके क्या विचार हैं, यह पूछा है, तो सबसे पहले जहां seed की बात हो रही है, वो है आपका B option, बीज एक छेट से पानी को, या नि पहले वो पानी को सोखेगा, बीज को पानी मिलेगा, और वो नरम हो जाएगा, और उसके बाद वो अंकुरित होकर के फूट हैगा, बात तो ठीक है, तो पहला option B ही होना चाहिए, यह तो नहीं हो सकता न, कि पहले small root, बीज से एक छोटी जल निकलती है, नीचे की और बढ़ती है, तो यह तो आगी की process हो गई, यह second step होना चाहिए, फिर D आएगा आपका, during this stage, the baby plant, अब baby plant बाहर आएगा, और फिर जा खरके आपका, यह soft root, finally, बीज जो है वो, plant हो गए, तो C option is the right answer, अगर आप common sense से भी देखेंगे, तो E पहले नहीं आ सकता, पहले तो normal एक जो seed है, वो absorb करके water को, और तब उसको लगाया जा रहा है, ताकि आगे की प्रक्रिया चल सके, उसी option ही एक मात्र सही उत्तर है, अगर हम elimination method का भी प्रयोग करें, बहुत जादा हम ना भी रट्टे लगाए हो हमने, तब भी हम यह चीज common sense से solve, कर पाएंगे question number 11 देखिएगा, question number 11 देखिएगा और बताईएगा, यह कौन है इतने रंग बरंगे चीजे, मेरा नाम कभी नहीं लेती हैं, सब्रीन जेबा, इतने creative हो ना आप लोग, पढ़ भी लिया करो थोड़ा, इतनी जल्दी घर में खाऊ और पढ़ाई करो, शानती से, क्या हो गया, ऐसे कौन सी technology है, जो दुनिया से अलग, पहली बार दुनिया में एक चीज हो रही है है, देखिएगा, choose the correct journey of bajra seed from the field to plate, यानि, बाजरे की बीज की खेट से plate तक की सही आत्रा को चुनिये, मतलब, बाजरे का बीज है, उससे आपकी plate तक जब वो रोटी की form में आएगा, तो, क्या steps रहे होंगे, दिव्यांजली क्या पूछें, hello ma'am, attempting seated for first time in a, I'm a mother of three year old kid, please guide, please guide, last time revision, especially facing problem in Hindi pedagogy, दिव्यांजली मैंने 25 दिन की strategy बनाई थी, एक बार उसको देख लो, और सिर्फ marathon sessions, previous year, जहां previous year में अटक रहे हो, मालनो हिंदी में ही, कौन से topics में दिख्कत आ रहे हैं, समझ के पढ़ने में दिख्कत आ रहे हैं, तो उनको और अच्छे से 4-4 बार revise कर के धंग से आपके पास हैं, उतनी चीज़ें enough हो जाएंगी, दिख्कत आपको नहीं आएगी, paper निकल जाएगा, बेशक आपको घपराट हो रही हो, लेकिन अगर आप पढ़ते रहेंगे इस घपराट के दौरान भी, तो नुकसान नहीं होगा, उससे निकल जाएगा, paper पता भी ने ल यहीं कर रहें थे कि थ्रेशिंग के बाद विदिख्रान नहीं है, नहीं है ना, कहीं, harvesting है, threshing है, kneading आ गई, सीधा आटा गूतने लग जाओगे, मतलब अभी ना, थ्रेशिंग की जुरत पडई ना, किसी और चीज़ की, इसके बाद विदिख्राट विदोइग आना था, विनोइंग बाद में होगी, पहले आटा गोथ जाएगा, यह तो कैसी बात होगी हार्वेस्टिंग विनोइंग ठीक है, ग्राइंडिंग, सीधा पीसना शुरू कर दिया मतलब ना थ्रेशिंग हुई थ्रेशिंग, विनोइंग, ग्राइंडिंग, नीडिंग, रोलिंग, रोस्टिंग यानि पहले फसल काटी गई, फिर थ्रेशिंग हुई, उसको मार मार के पीट पीट के क्या कर दिया गया, बीज को अलग कर दिया गया और जो उसकी फसल थी, जो पीछे का भाग था, उसको अलग कर दिया गया, रूट्स को अगर हम कहा रहे हैं तो threshing हो गई, फिर फटक फटक करके क्या हुआ, बीज अलग और भूसा अलग जो थोड़ा भूसा बचा हुआ था, जो बीज की अंदर, बीज की बाहर वाला कपर था, उसको हटा दिया पीसेंगे फिर आप इसको, फिर या चक्की पर देख करके आएंगे, फिर आठा गूंत आ जाएगा जब वापस आ जाएगा तो फिर रोटी बेली जाएगी, फिर रोटी सेकी जाएगी, ठीक है, अब यह step कभी नहीं भूलने है, C option is the right answer ठीक है, तो C option is the right answer यह नोंने उल्टा कर रखा है कि पहले rolling कर लो, winnowing बाद में करो, पहले रोटी सेक लो, ऐसे थोड़ी होता है अब यह question भी repeated है, offline papers में भी आता था कि red data book keeps record of, यानी लाल आकणों की पुस्तक, अब हिंदी में तो इन्होंने इतना खतरनाक translation किया है कि चक्कर आजाए इंसान को है, देखेगा, maths की class लगवा दो, उद्धा सर से please, लगवा देंगे, EBS के notes दे तो न, यार यह इतने बड़े-बड़े session ले करके, मेरी थोड़ी सी तबे धीली हो गई है, तो मैं आज रात को बैठ करके कोशिश करूँगी, कि EBS का final कर दें आपके लिए, अगर हम बात करत जी आपको सिर्फ English में मिल पाएगी, इस बार, अगली बार करेंगे उसका जुगार, Red Data Book Keeps, Red Data Book क्या करती है, Endangered Species जो है, उनको cover करती है, Endangered Plants and Animals, इसमें आते हैं, लुप्थ, प्राय, पौधे और जानवर जो हैं, जो लुप्थ होते जा रहे हैं, Red का मतलब यह ना भा इसका record रखा जाता है, यह एक simple सा question है, I think NCIT में भी कहीं given है, सिर्फ animals के बारे में या उन सब के बारे में बात नहीं हो रही कि जो present है, जो गायब हो रहे हैं, उनकी बात हो रही है, यह आपका NCIT में given है, Nehru Institute of Mountaineering कहा है, वो जो आपका बचहिंदरी पाल वाला chapter है, उसमें चलेगा, please, answer पे ही ध्यान जाता है, I understand a more, अब आगे से ऐसा कर देंगे, अगली बार से answer, last में दे देंगे है, PDF कौन से वाली अभी दे नहीं है, questions की, pending है क्या, दे देंगे, काहे घबरातें सरकार कर देंगे, चलिए इसी बात पर, समझते हैं क्या कहानी है, हमारी पड़ो जरा जरा सी बच्चों को Netflix देखना है, हम Netflix लिया ही इसलिए है, ताकि हम बांट सकें, नहरू Institute of, बट क्लास के बीच में Netflix कैसे दे दें, बताओ आप, यह option है 46% लोग, नहरू Institute of Mountaineering कहा इस्तित है, उत्तरकाशी में, दार्जलिंग में, धर्मशाला या उटी, घूमने का मन यह सब जगाए पढ़के किसी का, नहीं किया न, करना में नीचाईए, पेपर है, यह उत्तरकाशी या नि, उत्तराखंड में इसिचुएटेड है, I think, एक बार यह आप चेक भी कर ली जगा, 1936 के आसपास यह शायद बनाओगा, यह एक बार में confirm नहीं है, बट यह उत्तर हाड चढ़े जाएंगे, वो यहां सिखाए जाएगा, question number 14 देखेगा, question number 14 बहुत ही प्यारा question है, map से एक question है, जो कि map से कई question आते ही है, जवाब दीजेगा, जवाब, फटा फट से जवाब दीजेगा, अरे सर इतने slow साबन कैसे हो गया है, ठाक जाते हैं क्या, आइस्क्री हैं आपको, दीदी आपने CDP सारी theory करा दी ना, हाँ रूपा, अभी pedagogy वाला part उसमें रह गया है, जैसे NEP, जैसे RTE, जैसे NCF, इस तरह की 2-3, inclusive education, CCE, तो अभी एक session बड़ा सा कल लगीगा, जिसमें हम discussion करेंगे, theories सारी हो चुके हैं, जो जरूरी हैं, इसके अलावा एक memory इस बार हलका सा question आगया था, short term memory और एक types of play, ये मैं आपको in between किसी दिन questions के साथ करा दूँ, आज बहुत गलत हो रहे हैं, हाँ समया, ये set थोड़ा सा, मुश्किल है, इसलिए हम ये set को discuss कर रहे हैं, 22,000 लोग जुड़े हैं, सिर्फ 12,000 लोग उन like किया है, क्या चाहता है, हमको सब ध्यान रखना होता है, कौन like किये हैं, कौन नहीं किये हैं, देखे, identify which one of the falling states have sea on one side, यानी भारत के राज्ये हैं मैप पर, अगर आप उनको मांचेतर पर देखते हैं, तो किस राज्ये की जो सीमा है, उसके एक तर्ट पर समुद्र है, एक तर्ट की बात हो रही है, गुजरात, हाँ, पता है हमें, समुद्र है, महराष्ट्र, हाँ, पता है, समुद्र है, गोवा, बिल्कुल पता है, आप जाते ही इसलिए, गोवा के प्लान साब बनाते ही इसलिए, समुद्र मिलेगा, करनाटका, सोच लो, मिल सकता है, कैरिला, तमिल नाडू, आंधर प्र चलोगे ब्रो, जैन्वरी में नहीं जा पाएंगे कोशिश करेंगे, चलो हमारा एंडमान एं निकोबार का प्लान जमानों से बन रहा है, पापा बनाया करते थे अब हम उसको फॉलो नहीं कर पा रहे हैं, आज तक भी जा ही नहीं पा रहे हैं, जाएंगे बिट अगर हम बात करेंगे, हमारी फैमिली ट्रिप अटकी हुई एंडमान निकोबार की बी ऑप्शन है, गुजरात, महराष्टा, गोवा करनाटका, केरला, तमिलनाडू, आंध्रप्रदेश फटा-फट से बताईएं, गुजरात, yes है, महराष्टा, yes है गोवा, yes है, करनाटका भी चलेगा, केरला भी चलेगा, तमिलनाडू पी चलेगा आंध्रप्रदेश भी चलेगा, वेस्ट पिंगॉल न ओडिसा भी चलेगा, तो क्या यही सही उत्तरमाने चलिए देख लेते हैं C option है गुजरात, मध्यप्रदेश, गोवा, करनाटका, केरला, तमिल नाडू, आंध्रप्रदेश, वेस्ट पंगॉल औरिसा देखें, मध्यप्रदेश में अगर समुद्र आ गया तो फिर तो क्या ही कहने है तो ये तो हट गया D option है गुजरात, मध्यप्रदेश, अगेन मध्यप्रदेश और समुद्र का क्या मतलब समुद्र को किसी तैट पे नहीं है मध्यप्रदेश ठीक है B option, मध्यप्रदेश वाले भी ऐसी दुखियां जैसे दिल्ली वाले उनको भी गुजराती जाना पट रहा है समुद्र देखने तो गुजरात, महाराष्ट, गुजरात, करनाटक, केरला, तमिल लाडू, आंधर प्रदेश कितने राजे नहोंने दे दिये एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ और नौ और इन ही नौ को अब हम मैप पर देखेंगे, फटा-फट से देखते हैं अगर आप यहां देखेंगे, अब हटादो पूल बैठे क्यों हो बरो क्या हो गया तुमारे प्रेजेंस आफ माइंड को ज्यादा पढ़ाई कर लियो एक्जाम्स में देखें, अगर हम यहां बात करें यही नाइन स्टेट्स हम देख सकते हैं गुजरात, समुद्र है भाई, Arabian Sea है माहराश्टरा, गुजरात, माहराश्टरा अगर हम बात कर रहे हैं किसकी, थर्ड, गोवा की ठीक, Arabian Sea है इनके सबके साइड में क्योंकि West में Arabian Sea होगा Western States में Eastern States में आपकी Bay of Bengal यानि बंगाल की खाड़ी हो जाएगी Simple बात है नीचे Indian Ocean होगा ठीक Goa हो गया Karnataka 4th Tamil Nadu 5th Kerala 6th ठीक इधर 7th Puddu Chari आंधर प्रदेश Odisha West Bengal ठीक है इसको हटा भी दें तो 9 के 9 ये स्टेट्स हमें मिल जाएंगे मद्देप्रदेश यहां कहीं है जिसको ये कह रहे थे के भीया MP MP के तो आसपास भी पानी देखने को नजर नहीं आ रहा तो ये map हमें multiple times देखते रहना है क्योंकि paper में question आता ही आता है आगे बढ़ेंगे समझेंगे क्या कहानी है देखेंगे एक बार question number 5 क्या कहता है देखेगा question number 5 बढ़ेगा थोड़ से बड़े-बड़े questions हैं बट आप जवाब देख पाएंगे हमें पूरा विश्वास है भाई इतनी देर पहले तक इसे थोड़े होता है शौर ध्यान ही ने बाबू गलत बात नहीं तो टिपिकल है न question है हाँ पूझा आज के questions टिपिकल हैं of course दस घंडे पहले तुमको बता दिया थे के भाई कमाल करती हो आज खेगा question number 15 harvest के बारे में कुछ बात हो रही है जवाब दीजे फिर हम आगे बढ़ेंगे B option कहा रहे है 52% लोग चलिए समझेंगे क्या सही है और क्या गलत है 52% लोग कहा रहे है B option is the right answer over here चलिए मान लिया हमने B option देखते हैं अगर हम बात करें harvest festivals are major occasions of joy and gaiti मतलब क्या हो फसल कटने का जो परव है वो खुशी और उनलास का परव होता है देश भर में हम देखते हैं और इस पे अलग-अलग जगा पे अलग-अलग नाम भी है इसके events होते हैं उत्तर प्रदेश, बिहार और मध्यप्रदेश celebrate तिल संक्रान्ती आप देखते हैं तिल संक्रान्ती या मकर संक्रान्ती भी क्या देते हैं हम सेम होते हैं या नहीं यह आप बताइएगा बठा संक्रान्ती मतलब किस खुशी में है? फसल के लिए मनाई जा रही है फिर है B option यह कटने की खुशी में मकर संक्रान्ती पे तो नहीं कटती है B option है जारखंड celebrates पॉंगल एंड तमिलाड़ celebrates नबना पता नहीं, सोच यह फिर आते हैं हम जारखंड में पॉंगल कबसे मनाने लग गए भाई? यह केरेला वाली बात हो जाएगी गुजराथ celebrates लोरी अरे कमाल कर दिये फिर पंजाब क्या करेगा? फिक तो यह भी गड़बड हो गया D option है महाराष्टरा celebrates गुड़ी पढ़वा Assam celebrates B हू यह हमने बिल्कुल NCI टिम पढ़ा है B हू बनाया जाता है समय West Bengal में नबना अब बात ठीक लग रहे है A और D जो हैं यहां कुछ sense में कर रहे है तो A and D is the right answer A and D कहीं लिखा है? नई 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 यहां पर A and D है B option is the right answer वो तो B and D हो जाएगा तो B option is the right answer आगे बढ़ेंगे question number 16 पर देखिएगा पूछा है कुछ बड़े बड़े से questions है question number 16 है Mr. Lokesh was talking about landfills and their effect on environment यानि Lokesh है Mr. Lokesh teacher होंगे भूमी भरन और उसके प्रभाव के विशह में यानि landfills जो हैं आसपास आप देखते हैं ना कूडे के पूरे पूरे धेर लगे हुए हैं और इसका क्या effect होता है environment में उसके बारे में बात कर रहे हैं he asked students to visit the nearby landfill area and prepare a case study report this activity is important as it तो कहा गया है भाई जहां पे भी आपको लग रहा है landfills हैं कूडे कचरे के ठेर लगे हुए हैं आसपास आपको ऐसी जगा दिख रहे हैं landfill site in an area अब इतनी कोई मतलब ताजमहल तो है नहीं के landfill site देखने जाएंगे तो बिना उसके काम नहीं चल पाएगा फिर आता है आपका C option helps students to go out of classroom and enjoy चलो ठीक है helps students analyze and think of situations to mitigate the problem यानि इस समस्या का visualization करके इसको हल कैसे कर सकते हैं बात एकदम ठीक है कुछ हद तक हम कह सकते थे cause and effect relationship हलका फुलका हम कह सकते थे कहां सही की तरफ जा रहा था बट क्या ये सही हो सकता है पूरी तरह से combination ही नहीं दिए है अगर सही होता भी तब भी आपको पता है कि combination नहीं दिए है गलत नहीं कहेंगे पूरी तरह से बैट दो ही option अगर choose करने है तो बहतर option दो सिर्फ आपका C और D है जो option C में दिये हुए है तो C सही है अगर A की हम बात करें तो A, C, D का कोई option यहां नहीं है available तो उस case में A पूरी तरह से गलत अगर नहीं भी है क्योंकि cause and effect डिरेक्टली नहीं सिखाने जा रहे हो माल लोग चर्चा हो भी तो यह cause and effect ऐसा नहीं है कि इसके और तरीके नहीं है इसको ठीक करने के ठीक है तो आगे बढ़ेंगे next question पे C और D जादा बहतर हैं बाखी के दोनों option से A और B से देखेगा question number 17 इस तरह के activities में अपकोर्स बच्चे को आसपास के एरिया में जाने को मिलेगा तो वो enjoy तो करेंगे ही और EBS में तो जाने को मिलना भी चाहिए बाहर तो इसलिए वो सही था गुरमीत क्या कह रही है मैं थ्री मन से तैयारी कर रही हूँ पी वाई क्यू में 120 से जादा नहीं आ रहा है कैसे increase करूं सब confusing हो रहा है मैं suggest Queen of Pedagogy EBS Notes EBS Notes जल्दी मिल जाएं गुरमीत एक से दो दिन और समय दीजे बात रही आपकी तीर मेरे में 120 से जादा नहीं जा रहा है क्या चाहते देखेगा देखेगा कैरी मज़ाक की बात भी गुरमीत analysis क्यूंकि मैं आपके सामने नहीं है तो आप मुझे मिलेंगे अगर offline class में या कोई भी अगर मिल रहा है तो वहाँ मुझे पता लगया किस section में कितने आ रहे हैं कहा improvement की ज़्यादा गुंजाइस है किस तरह के questions गलत हो रहे है यह सब देख करके analyze कर पाओगे आप अपने आपको और किन topics में देखता रहे है तो उनको अलग से बढ़ो दो बार और extra बढ़ो practice की कहीं कोई कमी तो नहीं है question पढ़के समझने में गलती तो नहीं हो रही बहुत सार reasons हो सकते हैं उसके पीछे और 120 is a good score paper में ज़्यादा ही आएगा देखिये सत्रा question number 17 की अगर हम बात करें students are asked to prepare models related to environmental problems and solutions and participate in a national exhibition this is a good way to engage students as यानि विद्ध्यार्थियों को परियावन समस्याओं तथा उनके समाधान संबंधित model बनाने और राष्ट्रे प्रदर्शनी में भाग लेने के लिए कहा जाता है यह काम करो environment से related models बना करके लाओ और जो problems चल रही है environment में मालने ज़े landfill की एक समस्या है तो उसका solution क्या हो सकता है इस तरह की चीज़ें एक national exhibition एक नुमाईश एक प्रदर्शनी लगाई जाएगी वहाँ दिखाएंगे है क्या होगा इससे बच्चों का क्या फायदा होगा good way में एक तो engage हो रहे हैं तो model making keeps students busy and engaged तो busy और engaged के लिए तो dance कराओ गाने गबबाओ कुछ भी कर लो यही कराने के क्या जूरुत थी तो यह तो best option तो नहीं हो सकता है B option है model making अगर हमको यह मालो चार options में से दो choose करने होती तो फिर भी हम इसको positive कह देते जैसे हमने last question में किया था लेकिन क्योंकि एक choose करना है तो जो best होगा वही choose करेंगे फिर नॉर्मल वाले से काम नहीं चल पाएगा समझ पार हो यह नहीं EBS के notes दे देंगे 60 में 60 लेया ना exam pillar आप exam fillick क्या रहे हैं आप से पढ़के आ जाएगे 50 number KBS में बता दीजे 60 में से 40 में से पूछ रहे होगा 50 आ जाएगे तीन एर से पढ़ रहे हूँ उर्दू में दिक्कत है 110 अच्छा subject change करके देख रहते हैं अगर जादा थी तो दिक्कत आदर्श क्या कह रहे हैं EBS and maths का note exam के बाद मिलेगा इन हिंदी नहीं EBS का तो आदर्श हिंदी में exam से पहले ही मिल जाएगा maths का हिंदी में नहीं मिलेगा वो अगले exam में मिलेगा English में मिल जाएगा अब देखो इनको sarcastic होना है मजाग भी हमसे ही करेंगे देखिएगा अगर हम बात करें exam आएगा भी 16 तारिक से exam होगा एक हफता पहले देंगे देखेंगे कितना पढ़ेंगे C option 93% model making using expensive material indigenous material यूज़ करना है याद रखेगा जो better option है वो क्या है indigenous यानि जो घरेल हो या जो आसानी से available हो चीज़ें यह waste material वग़रा का use करके जो थोड़ा सा सस्ता भी पढ़े environment के लिए भी अच्छा हो C option है model making expensive नहीं model making develop critical thinking of strange बिल्कुल क्योंकि उनको problem solve करनी है environment में क्या क्या problem है उस पर model बना के लाएंगे कोई solution निकाल करके लाएंगे कोई machine जैसा कुछ बनाएगा C option बिल्कुल सही है model making से क्या होगा monotony break हो जाएगी तो उसके लिए तो आप गाने इंगववा लिजे monotony यानि जो नीरस्ता है उसी कुदूर करना है तो बहुत activities है सीधा model ही क्यों तो C option better था अब देखे question number 18 देखेगा which one of the following activities can be used by an environmental studies teacher to impart process skills इस बार process skills इवन इससे पहले भी process skills पूछी गई है प्रक्रिया कोशल कहते हैं इनको हम जिसमें बच्चे का दिमाग involved हो जैसे आपका observe करना classify करना, experiment करना ये सब process skills हैं जिससे आपकी scientific knowledge, environmental knowledge बहतर होगी तो process skills किस से बहतर होगी किस एक activity से, dance से recitation से, वाचन करवाने से singing से, नहीं, gardening से क्योंकि जब बच्चा एक activity करेगा उसको observe करेगा, तो observation क्या है एक process skills है, 5-6 process skills है, ये मैं कराऊंगी pedagogy मेरा thon में, तो EBS वाली, तो बागवानी करने में आपको observe करना पड़ेगा, plants कैसे grow होते हैं कितनी मात्रा में उनको कब क्या देना है कब sunlight देनी है, क्या extra weeds नकालने है तो ये observation नाम की एक process skill आपकी develop होगी, किसी और चीज में classification हो सकती है, किसी और चीज में experimentation हो सकती है, ठीक question number 19 देखिएगा एक बार ये क्या कहता है two pots were placed in the garden and in both of them seeds of beans were sown, यानि दो बरतन रखे गए बगीचे में और दोनों में seeds लगाए गए एक के अंदर, जो एक बरतन है उसके अंदर क्या लगाया गया, beans ठीक, एक बरतन को चाया में और दूसरे सूरे के प्रकाश में रख दिया राधा को प्रते दिन अवलोकन करने का record रखने के लिए कहा गया, of beans were sown, teacher asked राधा to put two pots at two different places एक को shade में और एक को sunlight में और उनका record यानि उनको observe करे कि जो shade में रखा गया था वो कैसे मुर्जाया या क्या हुआ या फिर जो sunlight में रखा गया था उस पर क्या प्रभाव पड़ा तो अब राधा की कौन सी process skill यहाँ develop होगी simple बात है इससे confidence बढ़ जाएगा भाई observe करेगा बच्चा confidence की बात कहां से हो रही है कोई speech देने को थोड़ी कहा है developing higher observation skills बिल्कुल बच्चा अवलोकन करेगा कैसे seed germinate होगा कैसे एक एक दिन में वो मुर्जाएगा बनेगा पानी कब दिया जा रहा है उससे क्या प्रभाव पढ़ेगा तो observation skills आपकी better होती है जब आप बच्चे को कोई ऐसी activity देते हैं जिसमें उसको observe करना पढ़े daily basis पे concept present किया जाएगा punctuality आ जाएगी जी नहीं B option is the right answer या best answer बाकी चारों से question number 20 देखिएगा क्या है ये how can an EVS teacher क्या प्रियावरण को बचाएं भी प्रियावरण को क्या करें बचाएं भी तो एक प्रियावरण सनरक्षक के रूप में कैसे बहतर काम कर सकते हैं ये पूछा है देखिएगा अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पर तो question number 20 क्या खहता है एक परियावन अध्यापक है क्या करेंगे अब environment के प्रती बच्चे protect करें उसको asking them to reuse, recycle and recycle the products चलो ठीक है asking them to develop new resources कोई sense नहीं है making them to be care taker of one plant or tree of their locality चलो ये भी ठीक लग रहा है ये भी ठीक था asking them not to harm the nature अब ये not to harm the nature मतलब सीधा harm ही करेंगे protector का मतलब है वो कुछ और extra efforts डालें उसको बहतर बनाने में environment को protect करने में तो हानी ना पहुँचाने को तो पुरी दुनिया कहती है को कहता कोईने के हानी पहुचाओ तो इससे तो वो protector नहीं बन जाएंगे ग्यान से प्रोटक्टर नहीं बनेंगे जब तक उनको कोई activity करने को नहीं दी जाएगी पहला option है जब आप उनको कहते हैं reuse करो recycle करो products को तो सारे बच्चे recycle कर ले मानलो बिसलरी की bottle लाए खरीद गे अब उसको recycle भी खोदी कर ले उसको reuse तो चलो कर वे सकते है recycle बच्चा कैसे करेगा सारी चीज़ें लेकिन ठीक है कुछ हत तक लेकिन इन सबसे बहतर है जब आपने बच्चे को कहा कि एक plant लो और उसका ध्यान रखो making them to be care taker of one plant or tree of their locality यानि आसपास कोई एक पौधा है घर के बाहर या पार्क में या आसपास की किसी जो भी surrounding है एक पौधे को गोद ले लो यानि उसको कहो यह मेरा बच्चा है आज से इसका मैं ध्यान रखोंगा उसको पानी दो अगर कोई एक्ट्रा घास है उसको हटाओ मतलब वो अपने आप responsible feel करने लगेगा उसके अंदर वो care का भाव अपने आप develop होगा जब वो यह activity खुद से करेगा तो यह best option है कि बच्चे से आप real life activity करा रहे हो C option is the right answer question number 21 देखेगा 9 question और हैं इसके बाद question number 21 कहता है which one of the following is or are achieved through inquiry based learning यानि कि उदेशक होज आधारित सिक्षन से क्या प्राप्त होगा inquiry based learning यानि बच्चा जहां inquiry करे जहां questioning करे, जहां explore करे, environment का innovation करे, discover करे चीज़े बताएगा फटाफट से फटाफट बताएगा पहला option है enhancement in curiosity of the student यानि बच्चे की जग्यासा बढ़ेगी बिलकुल कह सकते हैं कितनी देर तक class चलेगा मैं यह dollar के back भरके पूछ रहे हैं शहबाज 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 class का हम समय पहले से निर्धारित कैसे करेंगे एक से सवा गंटा लग जाता है यह तीस questions क्योंकि बड़े questions है लेंदी questions है तो मुझे लगता है अगले 15-20 minutes तक खत्म कर देंगे हम 17-10 तक अगर मैं predict करना चाहूं तो enhancement in curiosity आप कहें 2 minutes में करा देते हैं सीधा answer ही discuss कर लेगे D option कहरें 60% लोग यानि inquiry based learning यानि जहां बच्चा inquire करे खोज करे पहला option है enhancement in curiosity of the student यानि जग्यासा को बढ़ाएंगे तो बच्चा inquiry करेगा अगर जग्यासा होगा questions पूछेगा environment में चीजों को observe करेगा activities करेगा ठीक है कोई दिक्कत नहीं है फिर आता है students engagement in learning यानि विद्यार्थियों की सीखने में व्यस्तता यानि वो engaged रहे है चलो ठीक है social interaction among students developing lower order cognitive processes व्यक्व lower order cognitive processes से काम चलना नहीं है तो हम कहेंगे A, B और C सही है A, B और C का option भी है हाँ D option है ठीक है न कि इससे क्या होगा कि बच्चे की जग्यासा में व्रिद्धी हो सीखने में व्यस्त होगा एंगेज होगा तो क्या होगा उससे खोज करने में इंट्रस्ट बढ़ेगा निमन इस तरही है नहीं higher इस तरही है यानि higher order thinking skills होट्स जिसको हम Bloom Taxonomy में पढ़ते हैं तो 21 का D question number 20 second देखिएगा एक बार यह कहता है experiential learning is important for improving the learning abilities of students which one of the following can be achieved through experiential learning experiential learning क्या है अनुभव जन्य अधिगम यानि बच्चे को आप अनुभव दे रहे हो उस अधिगम का जो आप उसको कराने की कोशिश कर रहे हो तो शात्रों में सिक्षन योगिता सुधारने के लिए अनुभव जन्य सिक्षन महतुपूर्ण है आप उसको field trip पे ले गए एक अनुभव दिया कोई activity कराई plant को seed को एक proper उसको काम दिया कि भाई इसको बो करके देखो कैसे ये grow करेगा germinate होगा इन में से कौनसी उपलब्दी अनुभव जन्य सिक्षन से प्राप्त की जा सकती यानि जब आप बच्चों को experiential learning दे रहे हैं तो कौनसी एक चीज achieve कर पाएंगे वो sensory experiences हाँ ठीक है concrete experiences ठीक है gain in more knowledge and better grades ये तो गडबड है improvement in process skills यानि उनकी thinking उनकी observation उनका experimentation ये सब बहतर होगा तो A, B और D सही है C गलत है तो A option is the right answer जो कि आप लोग भरपूर मात्रा में सही दे रहे हैं question number 23 देखिएगा सचीन एक बच्चा है क्या कह रहा है देखिए एक बार पढ़ीगा इतने में आप लोगों के comments पढ़ती हूँ प्रिथा कहरे है माम मैंने B.A. 3rd semester में CETA 2021 qualify किया है am I eligible? बिल्कुल प्रिथा no tension at all बिल्कुल तयारी कीजिए जब के कीजिए ठीक है जे? कोई दिक्कत नहीं उससे क्योंकि वो year matter करता है और उस साल मतलब आपका final होना ही था 3rd था semester 4th था doesn't matter अभी के लिए at least चलिए देखिए अगर हम बात करें question number 23rd और आप तो बिल्कुली नहीं करता matter आप तो इन्होंने बिल्कुली ध्यान देना छोड़ दिया आप पहले दिन में भी हैं अगली बार के लिए सोचेंगे नोट्स मतलब नोट्स और नोट्स पर काम करना पड़ता है फिर अदरवाइस तो पूरी NCIT चखवा के देदें आपको नोट्स ही हैं फिर भूबी बहुत अच्छा पड़ाती हैं love you धन्यवाद अभी thank you so much हम जल्दी मिलेंगे हम okay दिदी okay इसने आ sunday मिलेंगे भई sunday offline class है आपकी free free देखिएगा question number 23 सचन comes from a socio-economically disadvantaged background सचन एक बच्चा है जो आर्थिक रूप से अभाव ग्रिस्थ प्रिष्ट भूमी से आता है यानि थोड़े गरीब परिवार से आता है socio-economic status अच्छा नहीं है Mrs. Khurana his class teacher Mrs. Khurana है उसकी कक्षा अध्यापिका should help Sachin and create a classroom background और environment which अब Mrs. Khurana को जो की उसकी कक्षा अध्यापिका है तो उनको कैसा वातावरन देना चाहिए इस तरह की मदद Sachin को देनी चाहिए पहला option है values his cultural and social background यानि जिस भी background से वो आता है चाहिए वो socio-economically disadvantaged background से आए किसी और हाशी से अगर वो आ रहा है जाती के आधार पर या आर्थिक स्थिति के आधार पर तो उसके environment को उसके sanskriti को परिवेश को value दिंगी सम्मान से देखा जाएगा जो भी बच्चा घर से लेके आता है उसको valuable हम मानते हैं ये बात समझ नहीं होगी फिर आता है भी option discourages the use of his vernacular language and focuses on English यानि उसकी जो मात्री भाशा है जो शेत्रिय भाशा है उसको discourage करेंगे हातोत साहित करेंगे आपकी three language formula से लेकर के पुरानी NEP से लेकर के कोठारी आयोग जो शुरात में बात कर रहे थे NCF से लेकर के NEP से लेकर के कोई दुनिया में बच्चे की मात्री भाशा को नकारनी की बात नहीं करता Categorizes him into a separate group Separate मतलब segregation is against the law of nature अलगाव प्रकृती के नियमों के खिलाफ है तो separate तो आप बच्चे को कर ही नहीं सकते अलग थलग तो आप बच्चे को कर ही नहीं सकते D option is teaches him etiquettes and manners which she feels he lacks यानि उसे वे शिष्टाचार और आदतें सिखाएंगी कि बेटा चम्मच और काटे सिखाते हैं स्कूल में तो तुम कैसे हाथ सिखा सकते हो और whatever ठीक, etiquettes सिखाएंगी मेडम उसको आते ही पहले भहिया उसको comfortable तो हो जारे है तो environment और किसने गहाए जो आप etiquettes सिखा रहे हो वही final है दुनिया में तो teaches him etiquettes and manners which she feels he lacks मतलब वो एक particular संस्कृती या समाज से आ रहा है तो वो जो भी है उसके पास सब खराब है ये हम नहीं करते हैं बच्चे के background को negative नहीं दर्शात है ये बाद में सीख जाएगा समय और environment के साथ जो चीज़ें सीखनी होंगी तो values his cultural and social background और सिर्फ उसी को क्यों फिर तो etiquettes तो हम सब को भी सिखा सकते हैं तो उसके sanskritik और samagic परिवेश को संबान से देखा जाए ये सबसे बड़ी help हो जाएगी बच्चे की और उसके लिए एक अच्छा environment साबित होगा जब उसको comfortable या emotionally safe feel होगा जिस environment question number 24 देखिएगा और जवाब दीजेगा कोई रॉम रॉम कर रहा है कहां से वो भी महराश्ट्र से बहुत बढ़िया नाम लेलिया आपका वैशाली के ए EVS के नोच देदीजे आपके online exam की PYQ सब वीडियोस देखे exam निकलेगा बिलकुल निकलेगा वैशाली trust करके पढ़ना होता है जो भी आप पढ़ रहे हैं nephew बोल रहा है कि जब आप गलती करते हो तो आपकी में आपकी पिटाई mobile से बाहर आके करते हैं कि yes yes प्रभा उसको बताना कि हाँ ऐसा एक concept होता है उसके दिमाब में alternative concept बहर दो एक naive conception create कर दो पढ़ते हैं न हम wrong conceptions उसको बोल दो हाँ ऐसा हूता है ऐसे हाथ आता है भूत की तरह और लग जाता है मतलब पिटाई ही तो बच्चों ही डर बेटा हुआ है ऐसे खतरना हमाबाप और teachers हैं कि देखिएगा एक बार अगर हम बात करें किसकी question number 24 की which one out of the following can help a teacher to make his EVS classroom effective यानि EVS कक्षा को प्रभावशाली बनाने के लिए कौन सा तरीका सही है मैं from where we can get good SST notes for paper 2 दिव्यांजली कह रहे हैं NCRTs, NCRTs, NCRTs अगर आप YouTube पे NCRTs summary देख सकते हैं NCRT books, जोग चाहिए UPC वाले भी पढ़ते हैं अगर किसी के notes मिल जाएं क्योंकि आपको as it is मिलना है paper में बिल्कुल language NCRT वाली आएगी एकदम एक-एक line उठके आती है तो वो NCRT तो आपको पढ़नी पढ़ेंगी देखिएगा तो उनकी notes पढ़ लीजए, किसी कोई video देख लीजए summary जिसने कराई हो otherwise 500 page मत पढ़ने बैठ जाना कोई किताब खरीद के इस टाइम पर मुश्किल हो जाएगा paper में ज्यादा समय नहीं है और उसमें भी फिर वो gist होगा, gist से काम नहीं चलेगा वो line to line आपको चीज़ें NCRT से उठकर के रखी हुई होनी चाहिए, अगर notes भी बनाएं किसी ने तो देखिएगा question number है आपका 24 पूछा है कौन सा एक teacher है जो EBS को बहतर कौन सी एक तरीका बना सकता है, garden of school यानि अगर आप परियावन अध्यान सिखाना चाहरे है तो कौन सी जगा बढ़िया है school में, garden हाँ बगीचा है, वहाँ पर भी environment के बारे में सीखेगा communication technology संपरिशन की तकनीक, phone या information and communication technology या electronics and TV तो हम यह कहेंगे A और C दोनों सही है अब आप यह कहेंगे communication को तो हटा दिया, क्योंकि communication technology में उतनी real life चीज़े नहीं दिखाई जाती है जैसे हमानले जो phone पर बात कर रहे हो आप या TV ही है, अगर उसकी बात करें तो वह एक तरफा बात ज़्यादा है जबकि ICT, information communication technology, जो आपके सामने इस board है, उसी का एक example है, जो camera से आप education ले रहे हैं, तो information communication technology technology की माध्यम से, जिसमें video दिखाई जा सकती है जिसमें कोई experiment आपको कराया जा सकता है AR, VR लगा करके कुछ आपको experience direct कराया जा सकता है तो ICT बहुत अच्छा होता है, education के लिए याद रखेगा तो CSIER, garden तो है real life, तो A option is